हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर एक और नए वीडियो के साथ। दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड में आप किस प्रकार से registration कर सकते हैं। दोस्तों ये registration वन टाइम के लिए ही होता है। दोस्तों registration करने के बाद आप rrb से जुड़ी किसी भी प्रकार की वैकेंसी के लिए आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों आपको गूगल पे आना है, rrb होम टाइप कर देना है। इसके बाद में दोस्तों आपको सर्च कर लेना है। सर्च के बाद एक पॉपअप आता है, ओके पे क्लिक करना है। इसके बाद आप रीडायरेक्ट हो जाते हैं rrb की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जिसका इंटरफेस कुछ इस प्रकार का देखने को मिल जाता है। इस वेबसाइट पे दोस्तों आने के बाद मैं आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि आप rrb में किस प्रकार से registration कर सकते हैं। दोस्तों आपको टॉप राइट कॉर्नर में अप्लाई बटन मिलता है, वहां पर आप क्रिएट एन अकाउंट पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप उस पर क्लिक करते हैं दोस्तों आपके सामने registration का जो फॉर्म पेज होता है ईजी तरीके से ओपन होकर आ जाता है। दोस्तों अब इस पर ईजिली क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने एक नया पेज खुलकर आता है। पॉपअप पे दोस्तों कुछ इन्फॉर्मेशन लिख कर आती है। दोस्तों इसके बाद पढ़, पढ़ना है आपको, पढ़ने के बाद ओके पे क्लिक कर देना है। अभी दोस्तों आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने कुछ इन्फॉर्मेशन मांगी जाती है, जैसे कि आपको अपना पहले सबसे पहले नेशनलिटी देना पड़ता है, जैसे कि आप इंडिया से हैं, नेपाल से, भूटान या फिर किसी अदर कंट्री से हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको अपनी नेशनलिटी प्रोवाइड करना है। इसके बाद में आपको अपना full name, father name, mother name, date of birth और आपका जो इसके बाद नीचे दिए गए स्क्रॉल करते जाना है और यहाँ पे दोस्तों आधार वेरिफिकेशन करना है, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर को ओटीपी के थ्रू वेरिफिकेशन कंप्लीट करवा लेना है। जैसा कि दोस्तों मैंने यहाँ पर अब नेशनलिटी सिलेक्ट कर लिया है। इसके बाद दोस्तों बाकी बची हुई इन्फॉर्मेशन को मैं कंप्लीटली फिलअप कर लेता हूँ। यहाँ पे दोस्तों मैंने सारा डेटा फिलअप कर लिया है। इसके बाद दोस्तों आपको वन बाई वन स्क्रॉल करते जाना है और क्रॉस चेक करते भी जाना है। आधार नंबर इंटर करने के बाद दोस्तों आधार को वेरीफाई करना है। इसके बाद जैसे ही वेरीफाई कंप्लीट करते हैं दोस्तों यहाँ पे ग्रीन कलर हो जाता है। इसके बाद दोस्तों आपको email ID, mobile number provide करना है, ओटीपी डाल करके वेरिफिकेशन कंप्लीट करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। क्रिएट करने के बाद आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करने से पहले यहाँ पे प्रीव्यू ऑप्शन आता है, वहाँ पे डिटेल्स एक बार वेरीफाई करना है, फिर इसके बाद फाइनल सबमिट कर देना। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो यूज़र क्रिएटेड सक्सेसफुली लिखकर आ चुका है। दोस्तों यहाँ पे आपने रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड में अपनी यूज़र आईडी और पासवर्ड के थ्रू अपने registration कर लिया है। दोस्तों अभी आपको फॉर्म अप्लाई करना है। दोस्तों तो आप ईजिली यहाँ पे मोबाइल नंबर और पासवर्ड कैप्चा फिलअप करके लॉगिन कर सकते हैं। दोस्तों अगर पासवर्ड भूल जाते हैं तो यहाँ से फॉरगेट पासवर्ड का भी एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। दोस्तों फिलहाल मैं एनटीपीसी की जो वैकेंसी रनिंग में है दोस्तों, मैंने उसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक को आप फॉलो करके आगे की वीडियो के बारे में इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट अवश्य करें। धन्यवाद।